नमस्कार दोस्तों, मैं Dr supriya Dutta और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरा इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। दोस्तों, आप लोगों में से बहुत लोगों का मुझे अक्सर ईमेल आता है, व्हाट्सएप पे मैसेज आता है कि क्या होम्योपैथी में ऐसा कोई ऑयल है या कोई लुब्रिकेंट है या फिर ऐसा कोई क्रीम है जो कि हम अपना लिंग पर एक्सटर्नली यूज कर सके, यानी ऐसा कोई तेल, ऐसा कोई लुब्रिकेंट जो कि हम हमारा लिंग का ऊपर बाहर से अप्लाई कर सके और उसे मसाज कर सके और एज ए रिजल्ट हम हमारा लिंग को सख्त बना सके, लिंग में कड़कपन की जो कमी है उसको दूर कर सके और इरेक्टाइल डिसफंक्शन, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन जैसी प्रॉब्लम से निजात पा सके। तो उसी संदर्भ में आज मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो लेकर आया हूँ, जहां मैं आज आप लोगों को एक पेनाइल ऑयल बनाने का फॉर्मूला बताऊंगा और वो भी होम्योपैथिक मेडिसिन द्वारा। और ये ऑयल, ये फॉर्मूला आपको अपना घर पर ही तैयार करना है। इसमें कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन का नाम मैं आपको बताऊंगा जो कि आपको अपना नजदीकी होम्योपैथिक स्टोर से लेकर आना है। और इस ऑयल को अगर आप डेली अपना लिंग पर अप्लाई करेंगे, जैसे मैं आपको आगे बताता हूं, तो फिर आप देखेंगे कि आपका लिंग में अच्छा खासा तनाव आ रहा है, हार्डनेस आ रहा है और आपका सेक्स टाइम काफी बढ़ गया है। आपके इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की प्रॉब्लम के साथ साथ प्रीमैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम भी जो है काफी हद तक समाप्त हो जाएगा और आप अपना सेक्स लाइफ का जो आनंद है उसे आप उठा पाएंगे। दोस्तों, यहाँ पर मैं एक पॉइंट आप लोगों के लिए ऐड करना चाहूंगा कि ये जो फॉर्मूला है ये आपका लिंग का लंबाई को बढ़ा नहीं सकती है। इस बात को अपना दिमाग से निकाल दे कि ये जो तेल है ये आपका लिंग का साइज को भी इंक्रीज कर देगी। अगर आपको माइक्रोपेनिस की प्रॉब्लम है, आपका लिंग का साइज इरेक्शन के बाद दो इंच तक आता है, तीन इंच तक आता है, चार इंच तक आता है, तो इसके लिए जो है अलग ट्रीटमेंट का प्रोसीडियर है होम्योपैथी में। उसके लिए मेरा बहुत सारी वीडियोस भी अवेलेबल है यूट्यूब पे, आप उसे भी देख सकते हैं। मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो ये तेल आपका लिंग का लंबाई को बढ़ा नहीं सकती है, ये सिर्फ आपका लिंग में कड़कपन ला सकता है, उसमें तनाव ला सकता है, आपका संभोग का समय को बढ़ा सकता है। अब मैं आता हूँ फॉर्मूले पे। आप चाहते हैं तो इस फॉर्मूले को नोट डाउन भी कर सकते हैं। आपको इस फॉर्मूले को बनाने के लिए दो होम्योपैथिक मेडिसिन की जरूरत पड़ेगी जो कि आपको होम्योपैथिक स्टोर से लेकर आना पड़ेगा। पहला मेडिसिन का नाम है डामियाना मदर टिंचर। आपको इसको 30 एम एल की फाइल में लेकर आना पड़ेगा। और आप ये जो पिक्चर देख रहे हैं स्क्रीन पे, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि डामियाना जो है बहुत सारी कंपनीज बनाती है मार्केट में, लेकिन आपको यही कंपनी का डामियाना मदर टिंचर लेकर आना है। ये डॉक्टर विल्मर सॉबे कंपनी की है और इसका रिजल्ट सबसे बढ़िया होता है। दूसरी वाली जो दवा है उसका नाम है थुजा मदर टिंचर। इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। और थुजा मदर टिंचर भी आपको 30 एम एल का फाइल में ही लेना है और डॉक्टर विल्मर सॉबे का ही लेना है। अब इस फॉर्मूले को बनाते कैसा है? इस फॉर्मूले को बनाने के लिए आपको 100 एम एल की एक एम्प्टी बॉटल आपको लेनी पड़ेगी जो कि आपको घर पर ही मिल जाएगी, या फिर होम्योपैथिक मेडिसिन जब आप खरीदने जाएंगे वहां से भी आप ले सकते हैं। उनके पास बहुत सारी एम्प्टी बॉटल्स ऐसे ही पड़ा रहता है, आप उन्हें मांगेंगे तो आपको इजीली मिल जाएगा। अब उस 100 एम एल की एम्प्टी बॉटल।
में आपको ये दोनों मेडिसिन को पूरी की पूरी डाल लेना है। डामियाना मदर टिंचर और थुजा मदर टिंचर, इन दोनों मेडिसिन को जो है आपको पूरी की पूरी डाल लेना है उस एम्प्टी बॉटल में। और उसके बाद आपको 30 ml की मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल भी डाल लेना है उस 100 ml का बॉटल में। और उसके बाद आपको अच्छी तरह से उस 100 ml की बॉटल को हिलाकर रख देना है और आपका जो फॉर्मूला है ये तैयार हो गया। और इस ऑयल को आपको हर दिन यूज करना है रात को सोने से पहले। इसे यूज करने से पहले आपको अच्छी तरह से हिलाना पड़ेगा। उसके बाद ही जो है आप इसका 15 से 20 बूंद आप अपना लेफ्ट हैंड में डाल लीजिए और फिर अच्छी तरह से आप जो है आप अपना लिंग में इस तेल को मसाज करें। एक से दो मिनट ही मसाज करना है, ज्यादा मसाज आपको करना नहीं है, जेंटली मसाज करना है, बहुत ज्यादा जोर नहीं लगाना है, ताकत का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है इस केस में। धीरे धीरे मसाज करें, स्मूथली मसाज करें, एक से दो मिनट ही मसाज करें और फिर उसके बाद जो है आप अपना बेड पे चले जाए। और इस ऑयल को आपको पोंछना भी नहीं है, आपको धोना भी नहीं है। आप अगला दिन जब नहाने जाएंगे तभी आप जो है वॉश आउट कीजिए। और जैसे ही आप इस ऑयल को अपना लिंग में अप्लाई करेंगे आपको पहला दिन से ही अच्छा खासा रिजल्ट जो है आपको दिखना शुरू हो जाएगा। आप पहला दिन से ही नोटिस करेंगे कि आपका लिंग में कड़कपन आ रहा है, हार्डनेस आ रहा है और वो हार्डनेस जो है सस्टेन भी कर रहा है। और इस ऑयल को आप लाइफ टाइम तक यूज कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। पिछले 10 साल से मैं मेरे क्लिनिक का पेशेंट को दे रहा हूं और इस कॉम्बिनेशन को मैं मेरे क्लिनिक पर बनाकर ही रखता हूं ताकि कोई भी पेशेंट अगर आता है इस टॉपिक के रिगार्डिंग तो मैं जो है उनको रेडीमेड ये बॉटल, ये कॉम्बिनेशन जो है दे सकूं ताकि उनको जो है और कोई मशक्कत ना करना पड़े। तो दोस्तों ये था एक short video about homeopathic penile oil. मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगी और मेरा जो वीडियो है आप लोगों के लिए लाभकारी साबित होगी। और इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरा YouTube channel homeo care tips को लाइक करें, शेयर कर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। So thank you very much and have a good day.